आई इस question को solve करते हैं Question क्या कह रहा है इस number being divided by 52 gives remainder 45 if the number is divided by 13 the remainder will be क्या कह रहा है question यह एक number है अगर उसे 52 से divide करते हैं तो 45 remainder बचता है अब उसी number को अगर 13 से divide करेंगे तो क्या remainder बचेगा इस तरीके के question में हम देख लेते हैं कि जो सबसे पहले जिस number से हम divide कर रहे हैं इस case में 52 है उसका और बाद में जिस number से हम divide कर रहे हैं उसका इस case में 13 है उसके बीच में कोई relation है क्या आप यहां देख पाएंगे कि 52 को अगर हम 13 से divide करते हैं तो यह 4 टाइम जाता है और completely divide कर देता है 52 को 13 ठीक है इस तरीके के question में जब इस तरीके का कोई relation बनता है तो हम क्या करते हैं कि हम simply इस remainder को लेते हैं जो 45 है और इसको जो second number से divide करने की condition दी जा रही है इस case में जो 13 है उससे जब हम divide करेंगे तो जो remainder आएगा वही remainder होगा उस number को divide करने से 13 पे इस case में remainder क्या आएगा इस case में जब आप इसको cancel out करेंगे तो यहां पे 6 remainder बचेगा ठीक है